Hello, praise the Lord, God's morning again. एक और बार दिल की गहराई से धन्यवाद, स्तुति, तारीफ और जय जयकार सिर्फ उसके लिए जो उसके योग्य है। मुझे गीत बहुत पसंद है, योग्य केवल तू, योग्य केवल तू, योग्य केवल तू ही प्रभु, मेरे प्रभु यीशु। इस गीत में हम और भी शब्द जोड़ते जाते हैं, बहुत सारे। मैं कभी-कभी 10 मिनट तक गाता हूँ इस गाने को, कभी-कभी 15 मिनट तक, और नए-नए शब्द जोड़ते हुए उसकी महिमा के। ये तब होता है जब हम उसको एक्नॉलेज कर रहे हों, और अगर सिर्फ हम गीत गा रहे हों तो जो आता है उतना ही गा पाएंगे। किसी ने मुझसे कहा कि आप पास्टर हैं इसलिए कर पाते हैं। नहीं, देखिए, आपसे कम बिजी नहीं हूँ मैं। कुछ लोग शारीरिक मेहनत करते हैं, मैं मानसिक मेहनत बहुत करता हूँ। और इस मानसिक मेहनत के कारण भी पता है शरीर जवाब दे देता है, हाथ पैर काम ही नहीं करते। ये वीडियोस रिकॉर्ड करना आसान नहीं है मेरे प्रियो। मैं यहाँ रिकॉर्ड करता हूँ, एक भाई यहाँ बैठ एडिट रिकॉर्डिंग करता है, और काफ़ी सारी मशीनें, लाइटें यहाँ लगी होती हैं। फिर इसके बाद ये ऑडियो ट्रांसफ़र होता है, फिर वहाँ पर ऑडियो एडिटिंग होती है, फिर वीडियो एडिटिंग होती है, दोनों को सिंक्रोनाइज़ किया जाता है, उसके बाद उसकी तैयारी होती है, फिर उसके बाद 4 आदमी, कम से कम 5 आदमी लगते हैं एक वीडियो तैयार होने में। The reason behind what we are doing is acknowledgement. कभी-कभी लोग कहते हैं यूट्यूब से बहुत पैसा कमाते हैं। हाँ, कमाने वाले कमाते हैं। को पता है महीने के हम हमारे पास यूट्यूब से कितना आता है? 8,000, 10,000, 12,000, 15,000, इतना ही आता है। और इतने का तो ऑफिस में ये सब लोग चाय पानी ये सब कुछ खा पी जाते हैं। But when you have acknowledgement, you will never ever really worried about worldly things. दुनिया की चीज़ों के लिए आप चिंता नहीं करोगे, प्रभु आपको खड़ा करेगा। यिर्मयाह के लिए आसान नहीं था ये युद्ध लड़ना। यिर्मयाह सेवा कर रहा है, लेकिन यिर्मयाह की व्यक्तिगत ज़रूरतें कैसे पूरी हो रही हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। बट क्या लगता है क्या उसे कमी होती होगी? इसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल हमें नए नियम में मिलता है। जब यीशु ने दो दो करके चेलों को भेजा, बोले आप मार्ग में अपने साथ कुछ भी दूसरा मत लेके जाना, जो जैसे हो वैसे ही जाओ। ठीक है प्रभु, चले गए, कोई घटी भी नहीं हुई। किसी ने आके ये नहीं कहा कि हमें नहीं हुई, घटी है। उनकी ज़रूरतें पूरी हो गई। हम जब सेवा के लिए निकले तो ज़रूरतें पूरी होती हैं, सिर्फ उतनी जितनी ज़रूरत होती है।
कुछ और भी तो बातें हैं। Okay, let's start. Chapter thirty seven, यिर्मयाह से राजा सिदकिय्याह का निवेदन। अभी सिदकिय्याह दम भर रहा था यिर्मयाह से, लेकिन अभी निवेदन भी हो रहा है। योयाकीम के पुत्र कोन्याह के स्थान पर योशिय्याह का पुत्र सिदकिय्याह राज्य करने लगा, क्योंकि बेबीलोन के राजा नबूकदनेस्सर ने उसी को यहूदा देश में राजा ठहराया था। परंतु न तो उसने न उसके कर्मचारियों ने न साधारण लोगों ने यहोवा के वचनों को माना जो उसने यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता के द्वारा कहे थे। सिदकिय्याह राजा ने शेलेम्याह के पुत्र यकुल और यामेस्याह के पुत्र सपन्याह याजक को यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता के पास यह कहला भेजा, हमारे निमित्त परमेश्वर यहोवा से प्रार्थना कर। और उस समय यिर्मयाह बंदीगृह में न डाला गया था और लोगों के बीच में आया जाया करता था। उस समय फिरौन की सेना चढ़ाई के लिए मिस्र से निकली, तब कसदी जो यरूशलेम को घेरे हुए थे उसका समाचार सुनकर यरूशलेम के पास से चले गए। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता के पास पहुंचा, इज़राइल का परमेश्वर यहोवा यूं कहता, यहूदा के राजा जिसने तुमको प्रार्थना करने के लिए मेरे पास भेजा है उससे यूं कहो, देख फिरौन की जो सेना तुम्हारी सहायता के लिए निकली है वह अपने देश मिस्र में लौट जाएगी। कसदी फिर वापस आकर इस नगर से लड़ेंगे, वे इसको ले लेंगे और फूंक देंगे। यहोवा यूं कहता है, यह कहकर तुम अपने अपने मन में धोखा ना खाओ, कसदी हमारे पास से निश्चय चले गए हैं, क्योंकि वे चले नहीं गए, क्योंकि यदि तुमने कसदियों की सारी सेना को जो तुमसे लड़ती है ऐसा मार भी लिया होता कि उसमें से केवल घायल लोग रह जाते, तो भी वे अपने अपने तंबू में से उठकर इस नगर को फूंक देते। जब ये बात सिदकिय्याह के पास पहुंचेगी तब क्या होगा, ध्यान से सुनिए। यिर्मयाह की कैद और उसका छुटकारा। फिर ग्यारह पद में, जब कसदियों की सेना फिरौन की सेना के कारण यरूशलेम के पास से कूच कर गई, तब यिर्मयाह यरूशलेम से निकलकर बिन्यामीन के देश की ओर इसलिए जा निकला कि वहां से और लोगों के संग अपना अंश ले। जब वह बिन्यामीन के फाटक में पहुंचा, तब यिरिय्याह नामक पहरुए का एक सरदार वह था जो शेलेम्याह का पुत्र और हनन्याह का पोता था, और उसने यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता को यह कहकर पकड़ लिया, तो कसदियों के पास भाग जाता है। तब यिर्मयाह ने कहा, यह झूठ है, मैं कसदियों के पास नहीं भागा जाता हूँ। परंतु यिर्मयाह ने उसकी एक न मानी और यह उसे पकड़कर हाकिमों के पास ले गया। तब हाकिमों ने यिर्मयाह से क्रोधित होकर उसे पिटवाया और योनातान प्रधान के घर में बंदी बनाकर डलवा दिया, क्योंकि उन्होंने उसको साधारण बंदीगृह बना दिया था। अब सोचने की बात है कि अभी जितने भी आरोप लगते हैं परमेश्वर के दासों पर मोस्टली झूठे होते हैं। तो देखो, आरोप लगना और मुसीबत में पड़ना और दुख में पड़ना, फंस गए आप तो उस आसानी से निजात नहीं मिलती है। ज़िंदगी में बहुत बड़ी रुकावटें आ जाती है। बहुत बार हम कुछ काम करना चाहते हैं, लेकिन अगर ऐसी कुछ परिस्थिति हो तो हम रुक जाते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि बड़ी मुसीबत में फंस जाएं। ये कारण होता है कि सेवा में रुकावट भी होती है। पर यिर्मयाह का सब कुछ दाव पे लगा है, उसके परिवार के बारे में पता नहीं है, उसकी और चीज़ों के बारे में पता नहीं है, पर यिर्मयाह समर्पित है, इसलिए उसको सेवा में भी थोड़ी आसानी है। फिर उसके बाद सोलह पद से, यिर्मयाह उस तलघर में जिसमें कई एक कोठरियां थी रहने लगा। उसके बहुत दिन बीतने पर सिदकिय्याह राजा ने उसको बुलवा भेजा और अपने भवन में उसे छिपाकर यह प्रश्न किया, क्या यहोवा की ओर से कोई वचन पहुंचा है? यिर्मयाह ने कहा, हाँ पहुंचा है। वह यह है कि तू बेबीलोन के राजा के वश में कर दिया जाएगा। फिर यिर्मयाह ने सिदकिय्याह राजा से कहा, तेरे कर्मचारियों का वह तेरी प्रजा का क्या अपराध किया है कि तुम लोगों ने मुझको बंदीगृह में डलवाया? तुम्हारे जो भविष्यद्वक्ता तुमसे भविष्यवाणी करके कहा करते थे कि बेबीलोन का राजा तुम पर और इस देश पर चढ़ाई नहीं करेगा, वे अब कहाँ हैं? अब हे मेरे प्रभु, हे राजा, मेरी प्रार्थना ग्रहण कर कि मुझे योनातान प्रधान के घर में फिर न भेज, नहीं तो मैं वहां मर जाऊंगा। तब सिदकिय्याह राजा की आज्ञा से यिर्मयाह पहरे के आंगन में रखा गया और जब तक नगर की सब रोटी न चुक गई तब तक उसको रोटी वालों की दुकान में से प्रतिदिन एक रोटी दी जाती थी। इस प्रकार यिर्मयाह पहरे के आंगन में रहने लगा। प्रभु का वचन कहता है कि मजदूर को मजदूरी मिलनी चाहिए, बैल का मुंह मत बांध, क्योंकि वो दावता है, मेहनत करता है तो उसको दावने वाले बैल को खाने का अधिकार है। पर परमेश्वर के लोगों के लिए भारी है। अच्छा, कुछ लोगों का तो यह मानना है कि परमेश्वर के सेवकों को अपना खुद देखना चाहिए। ये परमेश्वर की व्यवस्था में नहीं है। यहाँ पे एक उदाहरण लेकर बोलते हैं कि पौलुस ने ये किया था और बाकी सब के बारे में क्या, बाकी सब ने कौन सा बिजनेस किया था। तो आधी अधूरी शिक्षा पर बोलना और आधी अधूरी शिक्षा पर चर्चा करना, it is nonsense, really nonsense. सिद्धांतों को देखो तभी बात करो। Go ahead, let's pray. प्रभु परमेश्वर, तेरी भलाई, तेरी कृपा सदैव प्रकट हो। यिर्मयाह के लिए आपने भलाई की है, हम पर भी आपने भलाई की है। और प्रभु, हम सबको प्रभु अपने हाथों में रख, ताकि प्रभु हम सच्चे ठहरे, ईमानदार ठहरे, तेरी महिमा करने वाले ठहरे, वो करने वाले हों जो तुझे अच्छा लगता है। प्रभु अपने जीवन से तेरी महिमा करने वाले हों। प्रार्थना सुनने के लिए तेरा धन्यवाद। मेरे भाई बहन जो संगति कर रहे हैं, रोज सुबह तेरे वचन को पढ़ते हैं और प्रभु संगति करते हैं, इनको तो फलवंत कर, बलवंत कर और अधिक संगति में और अधिक प्रभु तेरे वचन की ओर प्रेम में बढ़ा दे, ताकि प्रभु इनके द्वारा औरों के लिए शांति का कारण ठहरे। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद। यीशु मसीह नासरी के नाम से प्रार्थना मैं मांगता हूँ, आमीन। आमीन। Be blessed. प्रभु आपको बहुत आशीष करे। जय मसीह की।
इस खूबसूरत दुनिया के अलग अलग चेहरे कोने कोने के चेहरे, इस देश के चेहरे, उस देश के चेहरे, चेहरा कोई भी हो, लेकिन उस पर मुस्कुराहट सिर्फ यीशु मसीह के नाम के कारण ही होती है।